नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। Basically computer basic to advance level की इस सीरीज़ में आज हम बात करने वाले हैं Microsoft Word के बारे में। मैं आपको बता दूं कि हम लोग इस computer basic to advance level की सीरीज़ में computer fundamental, Microsoft Office, LibreOffice, internet surfing, Tally और फोटोशॉप, इन सॉफ्टवेयर्स को, इन टेक्नोलॉजीज़ को सीखने वाले हैं। बेसिकली आज की इस वीडियो में हम लोग Microsoft Word क्या है, इसको कैसे ओपन करते हैं, इसका होम इंटरफेस क्या होता है, इसके बारे में आपसे चर्चा करेंगे और साथ ही होम टैब में कौन-कौन से ऑप्शंस हैं, उनका क्या यूज़ है, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथियों, अगर आप लोग प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं या फिर ओ लेवल या ट्रिपल सी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम इस वेबसाइट को ओपन कीजिए और यहाँ पर जाकर आप लोग O level, triple C, G के और डेली करंट अफेयर का टेस्ट दे सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले बात ये आती है कि आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में Microsoft Word कैसे ओपन करना है। तो ओपन करने के कई तरीके हैं। आप क्या कीजिए, कीबोर्ड में बटन होता है विंडो का, तो विंडो प्लस are इस की को प्रेस कीजिए। इस की को प्रेस करने के बाद आपके सामने एक रन कमांड का डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है win word, W I N W O R D, then OK पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस टाइप से होम इंटरफेस दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक छोटा सा बटन है, इस बटन को बोलते हैं ऑफिस बटन। क्या बोलते हैं? Office button. देन इसी के बगल में आप लोगों को एक पट्टी दिख रही होगी छोटी सी, इस पट्टी को हम लोग बोलते हैं क्विक एक्सेस टूल बार, जहां पे आप लोगों को सेव एंड इसके बाद अंडू और रीडू का ऑप्शन मिल जाता है। वहीं पे आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट वन Microsoft Word. तो जो डॉक्यूमेंट आप जिस पे काम कर रहे हैं उस डॉक्यूमेंट का क्या नाम है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा। क्योंकि हमने यहाँ पर अभी एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट किया है और उस डॉक्यूमेंट को हमने सेव नहीं किया है तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर डॉक्यूमेंट वन लिख के आ रहा है। देन इसके बाद चूंकि जो ये सॉफ्टवेयर है ये कौन सा है, Microsoft Word, तो यहाँ पर लिख के आ रहा है Microsoft Word.
देन इसी में आप लोगों को टॉप राइट में देखेंगे तीन ऑप्शन। पहला है मिनिमाइज का, दूसरा ऑप्शन है रीस्टोर डाउन का और तीसरा है क्लोज का। अगर आप इस विंडो को क्लोज करना चाहते हैं तो सिंपली आप लोगों को इस क्रॉस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, तो जो ये विंडो है ये क्लोज हो जाएगी। अगर आप इसे मैक्सिमाइज करना चाहते हैं या मिनिमाइज करना चाहते हैं तो आप इन ऑप्शन से कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि जो ये विंडो ओपन है इसको मिनिमाइज करना है, तो सिंपली आप लोगों को इस माइनस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही क्या होगा, वो सॉफ्टवेयर टास्क बार में मिनिमाइज हो जाएगा। देन दोबारा से ओपन करने के लिए सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और आपके सामने फिर से इस प्रकार से विंडो ओपन हो जाएगी। साथियों, मैं आपको बता दूं कि हमने इस कंप्यूटर सीरीज़ की बना दी है प्लेलिस्ट, जिसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो अगर मैं आपसे कहना चाहूं कि जो ये होम इंटरफेस है, इसमें जो सबसे ऊपर पट्टी आपको दिख रही है, इस पट्टी को हम लोग बोलते हैं क्या? Title bar. क्या बोलते हैं? Title bar. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टाइटल बार। ओके, तो ये क्या है? ये है टाइटल बार। देन इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिख रहे होंगे, जैसे कि होम, इसके बगल में insert, page layout, references, mailings, review और व्यू। तो जो ये आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं इनको हम बोलते हैं मेन्यू। क्या बोलते हैं? मेन्यू। और इस पूरी पट्टी को, कौन सी पट्टी, थोड़ा मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, इस पूरी पट्टी को हम लोग बोलते हैं क्या? मेन्यू बार। और जो ये मेन्यू है इसमें home, insert, page layout, references, mailings, review और व्यू हैं। बेसिकली जो ये मेन्यू है, इस मेन्यू में कुछ ऑप्शंस होते हैं जिनका अलग-अलग यूज़ होता है। जैसे कि हमने यहाँ पर होम पे क्लिक करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर होम से संबंधित जो भी ऑप्शंस हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मैंने क्लिक किया इंसर्ट पे, तो यहाँ पर जो इंसर्ट से संबंधित ऑप्शंस हैं वो शो हो रहे हैं। पेज लेआउट पे क्लिक करने पर पेज लेआउट के ऑप्शंस आएंगे। इसी प्रकार से अलग-अलग टैब के अलग-अलग ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल हमने होम पे क्लिक किया, तो होम पे क्लिक करने पे जो ये आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, ये पट्टी जो है, इस पट्टी को हम लोग बोलते हैं क्या? रिबन। क्या बोलते हैं? रिबन। तो हर एक मेन्यू का अलग-अलग रिबन है और उस रिबन में अलग-अलग कैटेगरी हैं और उस कैटेगरी के अंदर अलग-अलग ऑप्शंस हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर Home Menu को ओपन किया है तो होम का रिबन कुछ इस टाइप से है। देन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एक यहाँ पर कैटेगरी है, किसकी है? ये है क्लिपबोर्ड की। देन इसके बाद एक कैटेगरी किसकी है? फॉन्ट की। देन नेक्स्ट कैटेगरी पैराग्राफ की, देन स्टाइल्स एंड इसके बाद एडिटिंग। तो जो रिबन है वो भी कई पार्ट्स में होता है, कई कैटेगरी में होता है।
साथियों, अगर आप इस रिबन को हाइड या फिर शो करना चाहते हैं तो सिंपली आपको उसी मेन्यू पे दो बार क्लिक करना है, या हम बोल सकते हैं डबल क्लिक करना है। तो हमने इस पर डबल क्लिक किया तो आप देखेंगे जो रिबन था वो हाइड हो चुका है। अगर मुझे दोबारा से वापस लाना है तो मैं उस पर दोबारा से क्लिक करूँगा और जो रिबन है वो वापस से आ जाएगा। तो इतना आपने सीख लिया। देन इसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक वाइट कलर का पेज, तो इसको हम बोलते हैं वर्किंग एरिया, जहाँ पे आप लोग डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हो। ओके, देन आप लोगों को यहाँ पर एक छोटी सी पट्टी दिख रही होगी, तो इसको हम बोलते हैं क्या, स्क्रॉल बार। एक आप लोगों को यहाँ पर दिखता है और एक बार आपको यहाँ पर दिखता है। अगर डॉक्यूमेंट को वर्टिकल स्क्रॉल करना है तो आप लोग इसकी हेल्प से करते हैं। अगर आपको डॉक्यूमेंट हॉरिजॉन्टली स्क्रॉल करना है तो आप लोग इस बार पे क्लिक करके करते हैं। ओके, तो ये आपके होते हैं स्क्रॉल बार। देन इसके बाद आपको यहाँ पर एक छोटी सी पट्टी दिख रही होगी, मैं इस पट्टी की बात कर रहा हूँ। इस पट्टी को हम लोग बोलते हैं क्या, स्टेटस बार। क्या बोलते हैं, स्टेटस बार। तो जो आपने डॉक्यूमेंट ओपन किया है उसके जो स्टेटस है कि उसमें कितने वर्ड हैं, जो डॉक्यूमेंट उसमें कितने पेज हैं और आप किस पेज में काम कर रहे हैं, वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देता है। साथ ही जो ये डॉक्यूमेंट है इसको जूम इन या फिर जूम आउट करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्लिक करके जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। अगर आप माइनस पे क्लिक करेंगे तो जो डॉक्यूमेंट है वो जूम आउट होगा। अगर जूम इन करना है तो प्लस पे क्लिक करिए तो जूम आउट होगा। वहीं अगर आप लोगों को डॉक्यूमेंट जूम करना है तो इसके लिए आप लोग कंट्रोल प्लस जो स्क्रॉल व्हील होता है माउस में उसकी हेल्प से भी आप लोग डॉक्यूमेंट को जूम इन और जूम आउट कर सकते हो। ओके, ठीक है। अब बात ये आती है कि जो होम टैब है उसमें जो ऑप्शंस हैं उनका यूज़ क्या है और मुझे कैसे यूज़ करना है। साथियों, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो नए वीडियोस हैं वो आप मिस ना कर सकें। सो लेट्स स्टार्ट. तो जो होम है इसमें सबसे पहली कैटेगरी है क्लिपबोर्ड की। तो जो क्लिपबोर्ड से संबंधित ऑप्शंस हैं वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देंगे। अब चूंकि जो ये ऑप्शंस हैं मुझे उनका यूज़ देखना है तो हमारे पास उसके लिए टेक्स्ट की रिक्वायरमेंट है और मैं यहाँ पर रैंडमली एक डमी टेक्स्ट लाने के लिए एक कमांड लिखूंगा and that is equal rand bracket open and close. साथियों, मैंने आप लोगों को ये सारी बातें बताई थी एक वीडियो में जिसमें हमने आपसे कहा था कि Microsoft Word की ये पांच ट्रिक आपको मालूम होनी चाहिए। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने आप लोगों को उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं और जो बेसिक और यूज़फुल ट्रिक हैं उसको सीख सकते हैं। तो हमने लिखा इक्वल रैंड और मैंने एंटर की हिट की तो यहाँ पर एक डमी टेक्स्ट आ चुका है।
ठीक है, अब बात ये आती है कट, कॉपी, फॉर्मेट पेंटर और पेस्ट, इनका यूज़ कैसे करना है। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये पैराग्राफ है, इसको हमने कर लिया है सेलेक्ट, मुझे इसकी कॉपी तैयार करनी है तो हम करेंगे control plus C. Control plus C से क्या होगा, जो कंटेंट सेलेक्ट था वो कॉपी हो चुका है। अगर आप उस कंटेंट को देखना चाहते हैं कि प्रेजेंट टाइम में क्या कॉपी है, तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर इस एरो पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो हमने पैराग्राफ कॉपी किया था ये आपको क्लिपबोर्ड पे दिखाई दे रहा है। ठीक है, देन इसके बाद जो कंटेंट आपने कॉपी कर रखा है उसे कहाँ पर पेस्ट करना है, उसके लिए आप लोगों को उस लोकेशन पे जाना है एंड कंट्रोल प्लस वी करना है। इससे क्या होगा, जो भी कंटेंट आपने कॉपी किया होगा वो वहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। आप जितनी बार चाहें उतनी बार कंट्रोल we करिए, उतनी बार पेस्ट होता जाएगा। या फिर आप लोग यहाँ पर पेस्ट पर क्लिक करके भी कंटेंट को पेस्ट कर सकते हैं। बट जो पेस्ट है इसमें एक होता है पेस्ट जो कि हमने कर लिया है कंट्रोल प्लस वी से नॉर्मली, एक होता है पेस्ट स्पेशल। अब इन दोनों में अंतर क्या है, आइए मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं। मैंने क्या किया, इस टेक्स्ट में थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर दी। मैंने इसका टेक्स्ट साइज कर दिया है फॉन्ट साइज 20 पॉइंट का और मैंने इसका कलर कर दिया है रेड। ठीक है, अब हमने क्या किया, इस टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी किया कंट्रोल प्लस सी, देन इसके बाद हमने यहाँ पर कंट्रोल प्लस वी किया तो आप देखेंगे सेम टू सेम यहाँ पर इसकी फोटोकॉपी हो गई है। बट मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो कंटेंट हमने कॉपी किया है उससे मैं अपनी तरह से स्पेशली पेस्ट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए आप लोग स्पेशल पेस्ट का यूज़ करते हैं, जिसकी शॉर्टकट की क्या, क्या होती है, control plus alt plus V. तो हमने कंट्रोल अल्ट वी प्रेस किया तो इस टाइप से पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स दिखाई दिया। तो ये पूछ रहा है कि जो आपने कंटेंट कॉपी कर रखा है उसे आप किस प्रकार से पेस्ट करना चाहते हैं, एच टी एम एल फॉर्मेट में, पिक्चर के फॉर्मेट में या फिर अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट में। तो हमने क्लिक कर लिया है अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट में, ओके पर क्लिक किया तो आप देखेंगे कि जो कंटेंट है वो अनफॉर्मेटेड फॉर्म में पेस्ट हो चुका है। अब चूंकि आप लोगों को यहाँ पर जो डिफरेंस है समझ में नहीं आया होगा तो मैं यहाँ पर एक अदर टाइप का ले लेता हूँ। For example picture window meta file, इसको हमने ओके पर क्लिक किया तो जो ये कंटेंट है ये अब इमेज की फॉर्म में पेस्ट हुआ है। आप देखिए यहाँ पर अगर मैं इसको एडिट करना चाहूँ तो एडिट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये इमेज में कन्वर्ट हो चुका है, इसे हमने इमेज की तरह ट्रीट किया है। तो आप इस प्रकार से पेस्ट और पेस्ट स्पेशल का यूज़ कर सकते हैं। देन अगला आता है कट।
तो कट का मतलब क्या होता है कि जो कंटेंट आप मान लीजिए ये कंटेंट है, मैं चाहता हूं कि ये कंटेंट यहां से हट जाए और मुझे इसे नई लोकेशन पर यूज़ करना है, तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस एक्स करूंगा, या फिर आप लोग यहां पर कंटेंट को सेलेक्ट करने के बाद कट पे क्लिक कर दीजिए, तो जो कंटेंट है वो वहाँ से रिमूव हो जाएगा। देन आप लोगों की रिक्वायरमेंट जहाँ पर है आप वहाँ पर जाकर कंट्रोल वी कर दीजिए तो वो कंटेंट वहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर जो कन्फ्यूजन आता है कि cut copy sorry cut paste और कॉपी पेस्ट में क्या अंतर होता है। तो साथियों कॉपी पेस्ट में क्या होता है कि अगर आपने किसी कंटेंट को कॉपी किया है, कॉपी करने के बाद वो जो कंटेंट है वो अपनी ओरिजिनल लोकेशन पे भी रहता है और आपको नई लोकेशन पर जहाँ पर चाहिए वहाँ पर भी आप उसको ले सकते हैं कंट्रोल प्लस वी करके। बट अगर आपने सेलेक्टेड कंटेंट को कंट्रोल एक्स यानी कि कट कर दिया तो उस केस में क्या होता है, कंटेंट अपनी ओरिजिनल पोजीशन से रिमूव हो जाता है। देन आप लोग जहां पर पेस्ट करेंगे वहां पर आ जाता है। तो ये अंतर होता है कट पेस्ट और कॉपी पेस्ट में। तो मैंने आप लोगों को जो क्लिप बोर्ड है उसके तीन फंक्शन कट, कॉपी और पेस्ट के बारे में बता दिया है। देन है अगला है फॉर्मेट पेंटर। तो फॉर्मेट पेंटर का मतलब होता है कि कस, किसी कंटेंट की जो फॉर्मेटिंग है उसको कॉपी करना। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर ऑन द इंसर्ट टैब इस कंटेंट का जो टेक्स्ट का कलर है वो मैंने कर दिया है लाइक ब्लू ग्रीन कर दिया है, इसको हमने बोल्ड कर दिया है, अंडरलाइन कर दिया है और मैं इसका साइज कर लेता हूँ ट्वेंटी। अब मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो फॉर्मेटिंग इस कंटेंट पे की गई है मुझे उस फॉर्मेटिंग को किसी अदर कंटेंट पे अप्लाई करना है, तो वो कैसे करेंगे। तो सिंपली आपको उसी कंटेंट के ऊपर माउस का कर्सर लेके आना है और क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फॉर्मेट पेंटर इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस सी। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है। इस पर क्लिक करते ही क्या होगा, अगर आपने सही तरीके से सेलेक्ट किया होगा और ऑप्शन को क्लिक किया होगा तो जो माउस का कर्सर था वो अब एक ब्रश में कन्वर्ट हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो उस फॉर्मेटिंग को जिस भी कंटेंट पे अप्लाई करना है उसके ऊपर ले जाकर आप ब्रश को छोड़ दीजिए। तो हम लोग गए, हमने यहाँ पर इसको इतना सेलेक्ट कर लिया और मैंने छोड़ दिया, तो आप देखेंगे कि जो फॉर्मेटिंग इसमें थी वही डिटो फॉर्मेटिंग इसमें अप्लाई हो चुकी है। तो ये था फॉर्मेट पेंटर। देन अगला सेक्शन आता है फॉन्ट का। तो फॉन्ट से संबंधित जो भी कमांड्स हैं आप यहाँ से दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये पैराग्राफ है, मुझे इसका फॉन्ट चेंज करना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और जो भी मेरी रिक्वायरमेंट होगी मैं उसके अनुसार यहाँ पर फॉन्ट सेलेक्ट कर लूँगा। तो हमने यहाँ पर ले लिया है अल्जीरियन, ठीक है। तो जो फॉन्ट फैमिली है वो अल्जीरियन अप्लाई हो चुकी है। देन फॉन्ट का साइज़ इंक्रीज या फिर डिक्रीज करना है, उसके लिए आप लोगों को इस एरो पे क्लिक करना है और अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार आप लोग यहाँ से साइज़ को सेलेक्ट कर सकते हो। देन अगला, फॉन्ट को इंक्रीज या डिक्रीज करने का काम आप लोग इन ऑप्शन से भी कर सकते हैं। जो आपको बड़े साइज़ में ए दिख रहा है उस पर क्लिक करने से क्या होगा, कंटेंट का साइज़ इंक्रीज होगा। छोटे वाले ए पर क्लिक करने पर जो साइज़ है वो डिक्रीज होगा, यानी कि श्रिंक होगा। देन इसके बाद अगर फॉर्मेटिंग को रिमूव करना है तो इसके लिए आप लोग क्लियर फॉर्मेटिंग इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने क्या कर लिया, इस कंटेंट को यहाँ से कर लिया सेलेक्ट। देन हमने यहाँ पर क्लियर फॉर्मेटिंग इस कमांड पे क्लिक किया तो आप देखिए जो फॉर्मेटिंग थी वो रिमूव कर दी गई है। देन कंटेंट को बोल्ड करने के लिए आप लोग बी कमांड का यूज़ करते हैं, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस बी। तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। देन इटैलिक करने के लिए कंट्रोल प्लस आई, हमने आई पर क्लिक किया तो जो कंटेंट था वो इटैलिक हो चुका है। देन अगर आपको इसमें अंडरलाइन अप्लाई करनी है तो सिंपली आप लोग कंट्रोल प्लस यू कर दीजिए तो जो कंटेंट है उसमें अंडरलाइन आ जाएगी। अगर आप लोगों को अंडरलाइन का कलर चेंज करना है या फिर आपको किसी दूसरे प्रकार की अंडरलाइन को यूज़ करना है तो इसके लिए आप लोगों को इस छोटे से एरो जो कि आपको दिख रहा है यू के बगल में, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, आ, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, तो सिंपली आप लोगों को इस एरो पे क्लिक करना है। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपको अंडरलाइन चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। देन अगर आपको अंडरलाइन का कलर चेंज करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर अंडरलाइन कलर इस ऑप्शन में जाकर जो भी कलर आप लगाना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो ये था अंडरलाइन। देन कंटेंट को स्ट्राइक थ्रू देने के लिए आप लोग यू के बगल में जो ऑप्शन दिख रहा है ए बी सी, इस पर क्लिक करना है, जो कंटेंट है वो स्ट्राइक थ्रू में आ जाएगा। देन मान लीजिए आपको कोई इक्वेशन लिखनी है केमिस्ट्री की, फॉर एग्जांपल आपको लिखना है H two O, one minute, आपको लिखना है एच टू ओ, तो आपको पता ही होगा कि जो एच टू ओ में टू होता है, जो एच टू ओ में टू होता है वो बेस लाइन से नीचे होता है। तो कंटेंट को बेस लाइन से नीचे सेंड करने के लिए उस कंटेंट को सेलेक्ट करना है। देन आपको यहाँ पर एक्स बेस टू, जिसको हम बोलते हैं सब स्क्रिप्ट और शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस इक्वल, इस पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे कि जो कंटेंट था जो आपने सेलेक्ट किया था वो बेस लाइन से नीचे पहुंच गया है। इसी प्रकार से अगर आप लोगों को कोई ऐसा टेक्स्ट लिखना है जिसमें कंटेंट बेस लाइन से ऊपर है, तो इसके लिए फॉर एग्जांपल आपको लिखना है ए क्यूब। तो आपको पता ही होगा कि जो क्यूब है उसमें थ्री बेस लाइन से ऊपर होता है, तो हमने थ्री को कर लिया है सेलेक्ट। देन हमने यहाँ पर सब स्क्रिप्ट पे क्लिक कर दिया है, जिसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus plus. हमने इस पर क्लिक किया तो आप देखिए जो थ्री था वो बेस लाइन से ऊपर आ चुका है। ओके, देन अगला आता है केस, कि अगर आप किसी कंटेंट का केस चेंज करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास ये पैराग्राफ है, मुझे इसके प्रत्येक लेटर को कैपिटल करना है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, मिलेगा ऑप्शन अपर केस का। हमने इस पर क्लिक कर दिया तो जो कंटेंट था वो कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो चुका है। तो आप यहाँ से अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जो फॉन्ट का केस है वो चेंज कर सकते हो। देन कंटेंट को हाईलाइट करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर मिलता है टेक्स्ट हाईलाइटर। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास ये कंटेंट है जिसे मुझे हाईलाइट करना है, तो इसको हमने कर लिया है सेलेक्ट। देन मैं इस पर क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पर ले लेता हूँ येलो कलर, तो जो कलर है वो अप्लाई हो चुका है and that is yellow colour. Then अगर टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है ऑप्शन टेक्स्ट कलर का, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आप लोग जो फॉन्ट का कलर है वो ईजिली सेलेक्ट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ले लिया है एग्जाम्पल के तौर पर महरून, ठीक है, ओके। तो ये जो फॉन्ट का सेक्शन था ये कंप्लीट हो चुका है। अगला आता है पैराग्राफ। तो इसमें जो सबसे पहला है वो है बुलेट का, कि अगर आपके पास कुछ आइटम हैं जिन्हें आप बुलेटेड फॉर्म में दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ से वो कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर ले देता हूँ फॉर एग्जांपल राजा, पर मिनट थोड़ा इसको और कर लेते हैं साइड में, राजा, रानी, आ, और ले लेते हैं दादा, दादी। फॉर एग्जांपल हमारे पास ये चार आइटम हैं जिन्हें मुझे बुलेटेड फॉर्म में दिखाना है, तो मैं क्या करूँगा, इनको कर लूँगा सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को सिंपली इस एरो पे क्लिक करना है और बुलेट सिंबल के रूप में आप जो भी यूज़ करना चाहें आप यहाँ से ले सकते हैं। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है तो वही फॉन्ट, वही बुलेट जो चित्र है वो यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। अगर आप लोगों को वन टू थ्री या फिर ए बी सी दिखाना है तो आप लोग यहाँ से अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार ले सकते हैं। देन इसी के बगल में आपको दिया गया है मल्टी लिस्ट, ठीक है, तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। देन अगला आता है।
पैराग्राफ इंडेंट को इंक्रीज़ करना और डिक्रीज़ करना। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, ये पैराग्राफ है, मुझे इस पैराग्राफ का इंडेंट इंक्रीज़ या फिर डिक्रीज़ करना है तो आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है डिक्रीज़ इंडेंट का, दूसरा है इंक्रीज़ इंडेंट का। हमने क्या किया, इंक्रीज़ इंडेंट पे क्लिक किया तो आप देखेंगे कि जो पैराग्राफ है उसका इंडेंट इंक्रीज़ हो रहा है। इन इंडेंट का मतलब होता है कि जो यहाँ से लाइन स्टार्ट हो रही है उसके बीच में गैप, तो जो ये गैप है इसको हम बोलते हैं इंडेंट। हमने और क्लिक किया तो आप देखिए जो इंडेंट है वो इंक्रीज होता जा रहा है। कम करना है तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए तो कम होता जाएगा। देन इसके बाद अगर आपको किसी कंटेंट को सॉर्ट करना है तो उसके लिए आप लोग यहाँ पर इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं जिसको बोलते हैं सॉर्ट। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो पैराग्राफ हैं, मैं उन पैराग्राफ को सॉर्ट करना चाहता हूँ, तो हमने उस पैराग्राफ को कर लिया है सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद मैं क्लिक करूँगा सॉर्ट कमांड के ऊपर। देन ये पूछ रहा है कि आप किसको सॉर्ट करना चाहते हैं। चूँकि हमने पैराग्राफ पहले से ही सेलेक्ट करके रखा हुआ था तो यहाँ पर लिख के आ रहा है पैराग्राफ्स। देन यहाँ पर हमने कर लिया है असेंडिंग ऑर्डर एंड ओके पर हमने क्लिक किया तो जो ये पैराग्राफ थे वो सॉर्ट हो चुके हैं। देन अगर आप लोगों को यहाँ पर जो सिंबल्स हैं उनको शो या फिर हाइड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं ईजिली। अगला आता है अलाइनमेंट, कि जो कंटेंट है चाहे वो इमेज हो या फिर टेक्स्ट हो उसका अलाइनमेंट आप कैसे सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ इस वाले में। तो हमने क्या किया, इस पैराग्राफ को कर लिया है सेलेक्ट, देन हमने लेफ्ट पे क्लिक किया। हालांकि बाय डिफ़ॉल्ट जो कंटेंट होता है उसका अलाइनमेंट लेफ्ट ही होता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एल। ओके, अब देखिए ध्यान से, अलाइनमेंट का मतलब क्या होता है कि जो कंटेंट है वो किधर से इक्वल होना चाहिए। हमने यहाँ पर ले रखा है कंट्रोल प्लस एल, यानी कि लेफ्ट अलाइन। तो इसका मतलब ये है कि जो लाइन शुरू होंगी वो लेफ्ट से इक्वल रहेंगी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जबकि राइट साइड में ऐसा नहीं है। देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर गैप ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, तो जो इसका अलाइनमेंट है वो आप कहेंगे लेफ्ट, क्योंकि इसकी सारी लाइन लेफ्ट से इक्वल है। बट हमने यहाँ पर क्लिक कर लिया है सेंटर, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस ई। तो इस पर क्लिक करते ही क्या होगा, जो ये लाइंस हैं प्रत्येक लाइन लेफ्ट और राइट से इक्वल होगी। मैं आपको यहाँ पर दिखाने का प्रयास करता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ से लाइन स्टार्ट हुई है।
और यहाँ से लाइन फिनिश हुई है। तो आप देख पा रहे होंगे जितना स्पेस यहाँ पर है उतना स्पेस यहाँ पर है, यानी कि प्रत्येक लाइन में जितना स्पेस लेफ्ट में है उतना ही स्पेस राइट में है। तो इसको हम बोलेंगे क्या, अलाइनमेंट सेंटर। अगर मैं इसका अलाइनमेंट करता हूँ राइट तो आप यहाँ पर देखेंगे कि इसकी सारी लाइन राइट साइड से इक्वल हो चुकी हैं। और शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल प्लस आर. अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक he होता है जो मुझे मोटिवेट करता है कि मैं आप लोगों को और बेहतर से बेहतर जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट और मन से साझा करूं। तो मुझे आशा है कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा। देन अगला आता है जस्टिफाई। जस्टिफाई में क्या होता है कि जो अलाइनमेंट होगा वो लेफ्ट और राइट दोनों से इक्वल होगा। तो हमने इसको कर लिया है सेलेक्ट, देन हमने जस्टिफाई कंट्रोल प्लस जे पर क्लिक किया तो आप देखिए लेफ्ट और राइट दोनों से ये इक्वल हो चुकी हैं। आप यहाँ पर देखिए, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं जस्टिफाई, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जे। देन अगला आता है कि अगर आप लोगों को कंटेंट जो लाइन है उसके बीच में स्पेस को मैनेज करना है तो इसके लिए आप लोग यहाँ पर लाइन स्पेसिंग का यूज़ करेंगे। तो हमने इस पर क्लिक किया और आप यहाँ से अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जो लाइन के बीच में स्पेस है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। अगर आप लोगों को अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो आप लोग लाइन स्पेसिंग ऑप्शन में जाकर भी यहाँ से जो स्पेस है उसको मैनेज कर सकते हैं। अगला आता है बैकग्राउंड, जिसको हम बोल सकते हैं शेडिंग, कि अगर आप टेक्स्ट में शेडिंग देना चाहते हैं तो वो काम कैसे कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल हमने ले लिया है यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर टू चेंज, हमने इसको कर लिया है सेलेक्ट। देन मैं जाऊंगा शेडिंग पे और मैं कर लेता हूँ यहाँ पर ग्रे कलर का। तो आप यहाँ पर देखिए जो टेक्स्ट है उसमें शेडिंग अप्लाई हो चुकी है। इसी प्रकार से अगर टेक्स्ट में आपको बॉर्डर अप्लाई करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पर बॉर्डर ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे इस कंटेंट में सिर्फ और सिर्फ बॉटम में ही बॉर्डर चाहिए तो मैं यहाँ पर बॉटम बॉर्डर पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बॉटम में बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। मुझे रिमूव करना है तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, लिखा है नो बॉर्डर, इस पर हमने क्लिक कर देंगे तो जो बॉर्डर है वो रिमूव हो जाएगा। तो ये सेक्शन था पैराग्राफ का। देन अगला सेक्शन आता है स्टाइल्स को लेकर कि जो पैराग्राफ है उसको आप स्टाइल दे सकते हैं। तो हमने इस पैराग्राफ को कर लिया है सेलेक्ट, देन मैंने नॉर्मल पे क्लिक किया तो इस टाइप से है, नो स्पेसिंग में ऐसा दिख रहा है, heading one, heading two, title, subtitle, subtitle emphasis और एम्फेसिस। तो आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार आप लोग यहाँ से स्टाइल चूज़ कर सकते हो और यहाँ से आप लोग स्टाइल को चेंज भी कर सकते हो।
देन अगला सेक्शन आता है एडिटिंग का, जो कि काफ़ी यूज़फुल है। फॉर एग्जांपल जो ये आपका डॉक्यूमेंट है इसमें आप कुछ फाइंड करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि इस जो ये डॉक्यूमेंट है इसमें टैब कहाँ पर लिखा है, तो मैं करूँगा क्या, control plus F. Control plus F से क्या होता है, फाइंड एंड रिप्लेस। हालांकि जो इसका मेन यूज़ है वो कंट्रोल प्लस एफ का वो फाइंड के लिए ही होता है, बट आप लोग यहाँ से फाइंड और रिप्लेस इन दोनों कमांड का यूज़ कर सकते हैं। तो ये पूछ रहा है फाइंड व्हाट, कि इस डॉक्यूमेंट में आपको क्या फाइंड करना है। तो मैंने टाइप कर दिया है टैब। देन इसके बाद हमने फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया, तो जहाँ जहाँ पर भी टैब लिखा होगा वो उस एरिया को हाईलाइट करते जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बट आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि भाई साहब मुझे इस डॉक्यूमेंट में पर्टिकुलर वर्ड, पर्टिकुलर पैराग्राफ से कुछ कंटेंट रिप्लेस करना है, तो इसके लिए आप लोग यहाँ पर रिप्लेस का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एच। तो हमने कंट्रोल प्लस एच किया तो मेरे सामने फाइंड एंड रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स दिखाई दे रहा है। तो ये पूछ रहा है कि इस डॉक्यूमेंट में किसकी जगह पर क्या लिखना चाहते हैं। तो मैंने कहा कि जहाँ पर लिखा हुआ है दा, वहाँ पर आप कर दीजिए दिस। तो हमने दा को दिस से रिप्लेस कर दिया है। देन अगर आप लोग रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो जो पहला वाला होगा सिर्फ वही रिप्लेस होगा, दा को दिस से रिप्लेस करेगा। बट अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि इस पूरे डॉक्यूमेंट में जहाँ जहाँ पर भी दा लिखा है वो दिस से रिप्लेस हो जाए, तो आप लोगों को रिप्लेस आल पे क्लिक कर देना है। तो हमने रिप्लेस आल पे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये बोल रहा है कि इस कंप्लीट डॉक्यूमेंट में मुझे चौंसठ बार 64 टाइम मिला था दा, मैंने दा को दिस से रिप्लेस कर दिया है। तो आप इस प्रकार से फाइंड एंड रिप्लेस का यूज़ कर सकते हो। अगला आता है सेलेक्ट। तो अगर आपको इस डॉक्यूमेंट को जो भी कंटेंट है पूरा का पूरा कंटेंट सेलेक्ट करना है तो आप लोग कंट्रोल प्लस ए की प्रेस करिए, सारा का सारा कंटेंट सेलेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोगों को पर्टिकुलर कंटेंट को ही सेलेक्ट करना है तो आपको सिंपली वहीं पे कर्सर लेके जाना है। देन आप लोगों को माउस में जो लेफ्ट बटन होती है उसको प्रेस करके रखना है और जिधर आप लोगों को सेलेक्ट करना है आप माउस को उधर घुमाते रहिए तो वो कंटेंट सेलेक्ट होता जाएगा। अगर आप लोगों को कीबोर्ड से सिलेक्शन करना है तो आपको सिंपली कर्सर लेके आना है और शिफ्ट के साथ में अप डाउन लेफ्ट राइट जो भी आपको कंटेंट सेलेक्ट करना है उस की को आप दबा कर रखिए तो वो कंटेंट सेलेक्ट होता जाएगा।
अब ये तो बात रही होम टैब के बारे में। अब बात ये आती है कि अगर मुझे इस डॉक्यूमेंट को सेव करना है तो वो काम कैसे होगा। तो सिंपली आप लोग कंट्रोल प्लस एस इस की को प्रेस कर दीजिए, या फिर आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेव का, जो कि क्विक एक्सेस टूल बार में है। तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप से एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। तो ये आपसे पूछ रहा है कि आप इस डॉक्यूमेंट को कहाँ पर सेव करना चाहते हैं। तो मैंने कहा कि मुझे इसे डेस्कटॉप पे सेव करना है, तो हमने डेस्कटॉप पे क्लिक कर दिया है। देन आप लोगों को यहाँ पर फाइल का नाम टाइप करना है। फॉर एग्जांपल हमने कर दिया है डेमो एंड सेव पर हमने क्लिक कर दिया है। तो जो डॉक्यूमेंट है ये सेव हो चुका है और जिस भी नाम से डॉक्यूमेंट है वो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा टाइटल बार में। इसको हमने यहाँ से क्लोज कर दिया एंड आप यहाँ पर देखिए डेमो नाम की फाइल डेस्कटॉप पे सेव शो हो रही है क्योंकि हमने डेमो के नाम से फाइल क्रिएट की थी। तो हमने अब मान लीजिए आपको इस फाइल को ओपन करना है तो सिंपली आप लोग इस पर डबल क्लिक कर दीजिए। तो जो फाइल है ये पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर पे ओपन हो जाएगी, जहां से आप लोग इसको मैनेज कर सकते हैं। तो साथियों आज की इस वीडियो में हम लोग इतने रखते हैं। अगले वीडियो में हम लोग इंसर्ट टैब के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। O level, triple C, current affair, G K व अन्य जो सब्जेक्ट हैं उनका टेस्ट देने के लिए आप लोग एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आना ना भूलिए। आप लोगों को यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट सारे टेस्ट मिल जाएंगे। सो गाइस, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.